साथियों, श्री अर्विंदों का जीवन एक भारत, स्वेष्ट भारत का प्रतिवीम है, उनका जन्म बंगाल में हुआ था, लिकिन वो बंगाली, गुजराती, मराटी, हिंदी और संस्कृत समेत कई भाषाओं के जानकार थे। उनका जन्म भले ही बंगाल में हुआ था, लेकिन उपना जादा तर जीवन उन्होंने गुजरात और पुडिचेरी में बिताया, वे जहां भी गए, वहां अपने व्यक्तित्व की गहरी चाप छोड़ी। आज आप देश के किसी भी हिस्से में जाएंगे, महर्श्री अर्विंदों के आसरम, उनके अन्युआई, उनके प्रसंसक, हर जगह मिलेंगे। उन्होंने हमें दिखाया कि जब हम हमारी संस्कृत्य को जान लेते हैं, जीने लगते हैं, तो हमारी विविदता हमारे जीवन का सहज उत्सव बन जाती हैं। साथियों, ये आजहादी के अमरितकाल के लिए बहुत बड़ी प्रेणा है, एक भारत, स्रेष्ट भारत का इससे उत्तम प्रोद्सान क्या हो सकता है। कुछ दिनों पहले ही मैं काशी गया था, वहां काशी तमिल संगमम कारकम का हिस्सा बनने का आउसर मिला। ये अध्वूत आयोजन है। भारत कैसे अपनी परंपरा और संस्कृति के माध्यम से, कैसे अटूट है, अटल है, ये हमें उस अउत्सव उत्सव में देखने को मिला। आज का युवा क्या सोचता है ये काशी तमिल संगमम में देखने को मिला। आज पूरे देश का युवा भाशा, भुशा के आधार पर बेद करने वाली राजनिती को पीछे छोड़कर, एक भारत, स्रेष्ट भारत की राष्टनिती से प्रेरित है। आज जब हम श्री अर्विंदो को याद कर रहे हैं, आजादी का अमरत महोसों मना रहे हैं, तब हमें काशी तमिल संगमम की भावना का विस्तार करना होगा।